वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar Army. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। तो सबसे पहले तो happy Rakshabandhan to all of you. बहुत ही प्यारा सा स्वीट सा फेस्टिवल है यार, अच्छे से सेलिब्रेट करना सबके साथ में, खासकर उन लोगों के साथ में। मान लीजिए कोई ऐसी है जो आसपास में लड़की जिसका कोई भाई नहीं है, या फिर कोई ऐसा लड़का है जिसकी कोई बहन नहीं है, तो आप लोग भी आपस में मिलकर ये सेलिब्रेट कर सकते हैं आ ये त्यौहार। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप लोग सगे भाई बहन के साथ में ही सेलिब्रेट करोगे, अगर नहीं है तो आप लोगों के हाथ में तो कुछ है नहीं, तो क्यों ना आप लोग फेस्टिवल को एंजॉय करो। तो इस तरीके से कई सारे अभी slv फैमिली मेम्बर के द्वारा मुझे मिला है कि सर, कई सारी लड़कियों के मिला है खास करके, सर हम राखी बांधना चाहते हैं। क्यों नहीं यार, आप सिलेक्शन लो अच्छे से, और जब भी आप लोग सिलेक्शन लेकर आओगे तो मैं आप लोगों से जरूर राखी बंधवाऊंगा, ठीक है। तो अच्छे से सिलेक्शन लीजिए, अपनी पढ़ाई कीजिए अच्छे से, और जिस दिन आप लोग सेलेक्ट होंगे उसके बाद में देखूंगा यार, मिलने के लिए जरूर रखूँगा कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें आप लोगों से मिल सकूँ और ये चीज़ें सेलिब्रेट की जा सके अच्छे से। तो पहले अपना सिलेक्शन लीजिए, क्योंकि एक बार अपने पैरों पर आप लोग खड़े हो जाएंगे ना, तो फिर ज़िंदगी भर आप लोग किसी और की नहीं सुननी पड़ेगी, अपने हिसाब से आप लोग अपनी ज़िंदगी को जी पाओगे। और सबसे बड़ी बात यही होती है, आप लोग अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी को जी पा रहे हो। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हमेशा अपने काम पर आप लोगों को फोकस करना है। इससे क्या होगा कि आप लोग जिस दिन सिलेक्शन पाओगे, इवन सोसाइटी में भी जिस तरीके से लड़कियों को देखने का नजरिया है वो भी लोगों का चेंज होता हुआ नजर आएगा। तो सबसे पहले सबसे बड़ा फोकस जो होना चाहिए अपने करियर पर आप लोगों को रखना है, ठीक है। तो अच्छे सेलिब्रेट करना और फिर बताना कि किस किस ने कैसे कैसे फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया इसके बाद में, ठीक है। आज का लेक्चर थोड़ा सा लेट हो रहा है क्योंकि अभी फिलहाल जो है अभी फिलहाल जो है मैं थोड़ा घर आ गया था, तो इसके चलते यहाँ पर ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आप लोगों के लिए वो ये है कि देखिए, मैंने आप लोगों को पहले बोला था कि कुछ जो बुक्स हैं, मैंने बोला था कि रक्षाबंधन पर जो है वो बेसिकली जो लड़के हैं उनको दी जाएगी, तो ये मैंने डिसाइड किया था रक्षाबंधन की तरफ से, ठीक है। बाकी आप लोग किस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं वो आप लोग करते ही रहिएगा, ठीक है। तो इसको आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा। आज का जो एक ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोगों को ये बताना है पहचानो कौन की कैटेगरी में ये इंसान आप लोगों को जो दिख रहा है ये कौन है, फिलहाल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो इसके बारे में आप लोग बताइए, देखता हूँ कौन सही आंसर देता है इस पर्टिकुलर पर्सन के बारे में। तो आज जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, आज है बेसिकली संडे, और संडे को फंडे होता है, तो फंडे को थोड़ा सा स्टडी रिव्यू बनाएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग खट्टी मीठी बातें जानेंगे, बहुत सारी बातें आप लोगों की पढ़ाई से रिलेटेड होगी जिनसे डायरेक्ट कुछ क्वेश्चन भी आप लोग के एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। तो जानेंगे कई सारी बातें, एक अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ये डिस्कशन आप लोग को देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ में, जो कि यहाँ पर निकल कर आ रही है अफगानिस्तान की साइड से। आज के डेट में बहुत सारे इंडियन जो है वो अफगानिस्तान में फंसे हुए हैं, कई सारे इंडियंस को जो है हमारी जो आज के डेट में सेंट्रल गवर्नमेंट है वो निकाल भी पा रही है, पर लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग जो है लगभग 150 के करीब वो फ्लाइट मिस कर गए, यानी कि फ्लाइट तक नहीं पहुंच पाए। हमारी कंट्री में ये काम जो किया जा रहा है वो इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किया जा रहा है। तो इंडियन एयरफोर्स का जो यहाँ पर ये basically C thirty C one thirty J ये एयरक्राफ्ट है, इसकी हेल्प से यहाँ पर लोगों को निकाला जा रहा है। और ये बेसिकली सारी चीज़ें जो आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये हामिद करजाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर वहाँ तक जो लोग पहुँच गया तो उसको तो निकाल कर लेकर आ गए, पर लेकिन बहुत सारे लोग वहाँ को नहीं, वहाँ तक नहीं पहुँच गए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको पहले ही, मतलब पहले ही एक तरीके से एयरपोर्ट से पहले ही ट्रैप में फंस गए। आप लोगों को पता है यार क्या कंडीशन है नॉर्मली, ठीक है। तो इसलिए अगर कोई वहाँ पर पहुँच पा रहा है तो एक तो इतनी ज़्यादा जनसंख्या में लोग वहाँ पर पहुँच गए बेसिकली जो एयरपोर्ट पर, कि इससे यहाँ पर काफ़ी सारी देख रहे हैं कि भगदड़ टाइप में भी मच गए लोग काफ़ी सारे। ये देखें यहाँ पर आप लोग देखते हैं नंबर ऑफ अनकाउंटेड बॉडी पड़ी हुई है आज के डेट में जो एयरपोर्ट के ऊपर, जो कि स्टैम्पीड में मारे गए हैं लोग, यानी कि भगदड़ में लोग मारे गए हैं। तो इससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि लोगों के मन में कितना खौफ है। अभी 80 के करीब इंडियन को हम लोग वहां से निकाल पाए और उनको देखिए जो वहां से जिनको हम लोगों ने निकाला, जैसे 80 के करीब जो इंडियन हम लोगों ने यहाँ से निकाले, तो निकाल कर इनको अफगानिस्तान की काबुल कैपिटल से हम लोगों ने इनको दुशानबे पहुंचा दिया पड़ोसी देश में, ठीक है। तो वहां से फिर हम लोग उनको अपनी कंट्री में लेकर आ जाएंगे। आप लोग यहाँ पर देखते हैं कि इस तरीके से लगभग 150 के करीब जो लगभग और भी यहाँ पर 150 के करीब मिसिंग है, उनको भी हम लोग कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी निकाला जाए। जो USA की जो नेटो ऑपरेटेड जो जो USA के द्वारा नेटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की ऑपरेटेड एक चार्टर्ड फ्लाइट थी, उसमें भी कई सारे इंडियन को दोहा यानी कि कतर में ड्रॉप किया गया। तो क्या कर रहे हैं कि यहाँ से निकाल निकाल कर जो भी आसपास में जिसके अच्छे अच्छे रिलेशन है जिस कंट्री के साथ में, वहां पर ले जाकर उनको ड्रॉप कर दे रहे हैं। तो अफगानिस्तान यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो यहाँ पर ये हो गया तुर्कमेनिस्तान, इधर आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर हो गया ये उज्बेकिस्तान, इधर जाएंगे तो आप लोग को देखने को मिलेगा तजाकिस्तान, इधर हो गया पाकिस्तान, और यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा ईरान, ठीक है। तो यहाँ पर अपनी कंट्री भी बॉर्डर टच करती है, याद रखना ये पर्टिकुलर जो एरिया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अफगानिस्तान जो है वो साउथ एशिया की एक कंट्री है, अफगान अफगानी इसकी आप लोगों को करेंसी देखने को मिलेगी और काबुल इसकी कैपिटल है। एक ये और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर, अभी फिलहाल जो है हमारी कंट्री में भी थोड़ी सी कुछ ऐसी दुर्घटनाएं देखने को मिल रही हैं जो कि आसाम से निकल कर आई। आसाम के अंदर में अभी प्रो तालिबानी यहाँ पर प्रोटेस्ट हमारी कंट्री में देखने को मिला। अगर इस तरीके से कोई भी हरकतें करता हुआ देश के अंदर पाया जाता है तो उसके लिए हमारी कंट्री में एक एक्ट है जिसको बोलते हैं अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट, और इसी के साथ में आईटी एक्ट और सीआरपीसी, ये कुछ एक्ट है हमारी कंट्री में जिससे पकड़कर जेल में डाला जा सकता है पर्टिकुलर पर्सन को, और पूरी जिंदगी वहीं पर ही सड़ेगा। इस तरीके की कंडीशन यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो इसलिए कभी भी इस तरीके की हरकतें कहीं आसपास में देखने को मिले तो उससे आप लोग थोड़ा डिस्टेंस बनाकर रखिए, क्योंकि फालतू में जिंदगी बर्बाद होगी और इनसे कुछ होने जाने वाला है नहीं है, ठीक है। ये मैक्सिमम वो लोग होते हैं जिनके पास में कोई काम नहीं होता है, या फिर कंट्री में शांति खराब करने के लिए भी इस तरीके के लोगों का यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गई बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो दुआ करो कि अपने देश के जो भी नागरिक हैं उनको बाहर निकाला जा सके, ताकि अपने देश के नागरिकों को तो कम से कम बचा सके, और किसी को और की भी अगर हेल्प हो सकती है तो हो पाए, पर लेकिन पहले अपने देश वालों को बचाया जाए, ठीक है।
आगे यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको थोड़ा सा मैं डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। कई बार आप लोगों ने सुना होगा कि किसी देश से भागकर हमारे देश में कोई आ गया जान बचाकर, जैसे म्यांमार में भी काफी सारे लोगों की जान जा रही है, क्योंकि म्यांमार में जो आप लोगों ने सुना होगा जो आज के में कंडीशन बनी हुई है म्यांमार के अंदर, तो सिचुएशन काफी ज्यादा खराब है। तो इसके चलते अब ये देखा जा रहा है कि म्यांमार के अंदर से जो भी लोग आज के में म्यांमार में रहते हैं, तो म्यांमार में वहां पर आर्मी का रूल है, तो वहां से निकाल कर उनको अपने देश में, मतलब वहां से उनको एक तरीके से नहीं बच बचाकर जान बचाकर अगर हमारे देश में कोई आ जा रहा है तो यहाँ पर कैसे होगा। वैसे तो है कि नहीं प्रॉपर पासपोर्ट के थ्रू, प्रॉपर वीजा के थ्रू अपने देश में एंट्री करेगा, तो इलीगल तरीके से ये एंट्री देखने को मिलेगी। तो ऐसे लोगों को कहां पर रखा जाता है देश के अंदर, तो डिटेंशन कैंप में रखा जाता है। तो उसी के बारे में आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं कि what are the detention centre, ये डिटेंशन सेंटर क्या है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि डिटेंशन सेंटर वो है जहां पर इलीगल माइग्रेंट अगर कोई हमारे देश में आते हैं, उन लोगों को खासकर जो बिना नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स के, यानी कि जिसको पासपोर्ट चाहिए, ठीक है, एक तरीके से वीजा लेना पड़ेगा तब जाकर देश के अंदर आएगा ना, पर लेकिन बिना उसके ही अगर कोई एंट्री कर रहा है और इस तरीके से, तो उसको डिटेंशन सेंटर में रखा जाएगा जब तक कि उसकी नेशनैलिटी कंफर्म नहीं हो जाती है। पहली बात तो उसका नेशनैलिटी यानी किस देश का वो प्राणी है, दूसरा यहाँ पर उसको डिपोर्ट नहीं कर दिया जाता है जब तक उसकी ओरिजिन कंट्री के अंदर, यानी कि जब तक उसको उसके देश में डिपोर्ट नहीं कर दिया जाता है। और उसको पहले तो कंफर्म करेंगे किस देश का है, ऐसे थोड़ा ना कि ऐसे डिपोर्ट कर देंगे, पता चला म्यांमार का फेंक दे उसको ले जाकर पाकिस्तान के अंदर, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो पहले उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि किस देश का है ये, और उसके बाद में फिर जब तक वहां से रिपैट्रिएशन बोलते हैं इसको, रिपैट्रिएशन का प्रोसीजर यानी कि प्रत्यार्पण हिंदी में बोलेंगे, जब तक वो प्रोसीजर स्टार्ट नहीं होता तब तक अपने देश में उनको रखा जाएगा। तो आसाम के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आसाम के अंदर कई सारे डिटेंशन सेंटर बना रखे हैं, क्योंकि आसाम में बहुत सारे इलीगल तरीके से बांग्लादेशी आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो रहते हैं, इसलिए यहाँ पर आसाम के अंदर काफी सारे डिटेंशन सेंटर देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर डिटेंशन सेंटर किसके थ्रू सेटअप किया जाता है, अगर क्वेश्चन आप लोगों से कोई पूछ ले तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। डिटेंशन सेंटर जो है वो आसाम के अंदर जो बनाए जा रहे हैं तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज किया गया यहाँ पर दो एक्ट के थ्रू। एक तो यहाँ पर फॉरेनर एक्ट 1946 एक तो है ये, दूसरा यहाँ पर फॉरेनर ऑर्डर 1948। तो ये दो इंपॉर्टेंट ऑर्डर है जिसके बेस पर हमारी कंट्री में ये काम आप लोग को देखने को मिलता है। और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो फॉरेनर एक्ट के बारे में अगर आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दे दूं तो और भी क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर सोल्व हो सकते हैं इससे रिलेटेड। फॉरेनर एक्ट जो 1946 है ये बेसिकली रिप्लेस किया गया था फॉरेनर एक्ट जो है हमारी कंट्री में 1940, इससे रिप्लेस कर कर इसको बनाया गया। अगर हमारी कंट्री में कोई भी इलीगल तरीके से आता है तो उसको रोकने के लिए हमारी कंट्री में ये जो इंपावर करता है गवर्नमेंट को कि वो उनको रोक सकता है और इवन फोर्स भी यूज कर सकता है अगर उनको लगता है इनको कंट्रोल करने के लिए जो बाहर से अपनी कंट्री में आ रहा है। देख कई बार ना देश की शांति तक खतरे में पड़ जाती है इस तरीके से, कई बार कई सारी चीजें देखने को मिलती है। हालांकि वहां से जान बचाकर जैसे तैसे इंसान अगर आ रहा है वो एक अलग बात है, पर लेकिन फिर भी अपनी कंट्री की सिक्योरिटी भी हमारे लिए सबसे अहम सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको फोकस रखकर हम लोग को चलना पड़ता है। तो यहाँ पर बेसिकली अब तक क्या होता था, अगर कोई ऐसा पर्सन पकड़ कर लिया है कि हाँ कोई ऐसा पर्सन है जो कि आइडेंटिफाई नहीं हो पा रहा है कि कहाँ का पर्सन है क्या है, तो अब तक अथॉरिटी के ऊपर इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी हुआ करती थी, यार पता लगाओ कि इसका प्रूफ क्या है, यहाँ पर कहाँ का ये इंसान है सारा, ठीक है।
पर लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पर बर्डन ऑफ प्रूफ जो है यहाँ पर ये ये किसके ऊपर डाल दिया है, ये डाल दिया सीधा उसी पर्सन के ऊपर जो कि यहाँ पर पकड़ा जाएगा कि उसी को प्रूफ लेकर आना है कहाँ का है वो। पहले क्या था कि पहले अथॉरिटी को बोलते थे यार प्रूफ लेकर आओगे, इसको देखो कहाँ का है ये, तो वो सारी चीज़ें अब यहाँ पर एक तरीके चेंज हो गई है। और इंपावर किया जा रहा है यहाँ पर गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करने के लिए ट्रिब्यूनल, तो वो भी यहाँ पर यही करता है। ट्रिब्यूनल मतलब मतलब किसी को पकड़ लिया, पकड़ने के बाद में उसका प्रत्यार्पण करना है, तो मान लीजिए उसका जो प्रत्यार्पण करना है तो एक कोर्ट में भी यहाँ पर मैटर चलेगा, ठीक है। एक तरीके से सिमिलर सिविल कोर्ट की पावर दे रखी है यहाँ पर, किस तरीके से क्या क्या कंडीशन है, क्या चल रहा है, तो कोर्ट के अंदर एक मैटर चलेगा, उसको ट्रिब्यूनल बोलते हैं। ट्रिब्यूनल होता क्या है बेसिकली यार, किसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए बनाया गया कोर्ट, जैसे ग्रीन ट्रिब्यूनल ले लीजिए तो इन्वायरमेंट के मैटर के लिए कोर्ट बना दिया, ठीक है। तो ट्रिब्यूनल एक कोर्ट का ही वर्जन होता है, बस उसमें ये होता है कि जो कोर्ट के अंदर जो प्रॉपर पैटर्न फॉलो किया जाता है ना, वो वाला पैटर्न नहीं फॉलो किया जाता है। इसमें नेचुरल जस्टिस का कॉन्सेप्ट फॉलो किया जाता है, यानी कि एक तो किसी भी इंसान को अगर सजा देनी है, उसकी सुनवाई होनी है, तो उसको सुने बगैर नहीं देंगे आप लोग, यानी कि ऐसा नहीं कि किसी को भी सजा दे दी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह रहती है कि आप लोग जो है सामने वाले को अपने ही मतलब जो मतलब पर्टिकुलर पर्सन अगर पता चला खुद ही उस पर्टिकुलर केस के अंदर वो इंसान जो है वो क्रिमिनल है और वही जज बना बैठा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो नेचुरल जस्टिस का कॉन्सेप्ट फॉलो किया जाता है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर वो क्या है, वो है यहाँ पर अमेंडमेंट किया गया इसके अंदर 2019 में फॉरेनर ट्रिब्यूनल एक्ट जो ऑर्डर था 1964 के अंदर में, और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को यहाँ पर इंपावर किया गया कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है वो यहाँ पर ऑल स्टेट और यूनियन टेरिटरी के अंदर यहाँ पर बेसिकली इंपावर किया गया कि डिसाइड कर सकता है कि पर्सन जो है इलीगली हमारे देश के अंदर रह रहा है, वो कोई फॉरनर है या कि कोई फॉरनर नहीं है, ठीक है। तो ये अब डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर भी उनको पावर दे दी गई है। तो इस तरीके से डिटेंशन सेंटर बनाए जाते हैं और यहाँ पर किसी भी इंसान को लेकर आया जाता है, तो जब तक यहाँ पर उसको रखा जाता है तब तक शांति बनाकर रखी जा सके, ये पर्टिकुलर पर्पज यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कुछ और इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर अभी दिल्ली के अंदर आसपास वाले रीजन में यहाँ पर बेसिकली जो मॉल थे या फिर जो भी रेस्टोरेंट थे या जो मार्केट थी वो आठ बजे तक खुला करती थी, पर लेकिन अभी यहाँ पर तेईस अगस्त से उनको यानी कि कल के दिन से इनको स्टार्ट कर दिया गया कि पूरे दिन उनको खोला जा सकता है, ठीक है। वो सॉरी मतलब आठ बजे के बाद भी उनको खोला जा सकता है। तो ऐसी कंडीशन देखने को मिलेगी। बाकी आप लोग यहाँ पर देख ही रहे हैं क्या कंडीशन रही, तो इसके बारे में आप मतलब एक तरीके से बारिश सब जगह देखने को मिल रही है। कल एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँ, पहली बार ऐसा मेरे साथ में हुआ, जैसा मैं घर से निकला मतलब जहाँ पे बाहर रहता हूँ, तो फिर वहाँ से जब मुझे घर जाना था तो लगभग पाँच से साढ़े पाँच किलोमीटर की यात्रा जो है, मतलब पाँच नहीं छः मतलब सात आठ किलोमीटर लगा लीजिए आप, सात से आठ किलोमीटर की यात्रा जो है मैंने टोटल मिलाकर साढ़े चार घंटे में पूरी की है। यानी कि मैं घर से निकल गया, घर से निकल गया लगभग पौने ग्यारह बजे और मैं लगभग आठ किलोमीटर चला हूँ। एक तरीके से जाम इतना, एक होने इतना तकड़ा जाम लगा था कि लगभग चार से साढ़े चार घंटे में उस जाम में ही फंसा रहा। एक बार तो मन किया, मैंने कहा वापसी चलते हुए ऐसा फ्लैट पे, ऐसे काम नहीं चलेगा, पर लेकिन फिर वही है चीज़ें जब स्टार्ट हो जाती हैं खुलनी तो स्टार्ट हो गई, फिर जल्दी ही अपना चीज़ें पहुँच गए। पर लेकिन पहली बार चार घंटे तक लगातार, ठीक है, तो मैंने बैठ के बहुत सारे मेल पर डाले, मैंने कहा और तो कुछ काम होगा नहीं, तो पहले मैंने मेल पढ़े, फिर बहुत सारे कमेंट देखे, तो मैंने कहा आज यही काम निपटा लेते हैं बैठ के। तो ये देखिए टाइम को यूटिलाइज करना आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए आप लोग कहीं जा रहे हैं तो हमेशा बैग में अपने ना किताब रखो अपनी कोई, ठीक है, या फिर कोई भी इस तरीके की चीज़ें जो आप लोगों को लगता है आप लोगों को करना चाहिए जब आप लोगों के पास में ऐसा टाइम बचता है, ठीक है। किसी को लगता है यार ये मूवी पड़ी है, आप लोग मूवी देख सकते हैं, क्या यार ये मूवी मैंने डिसाइड की थी ये देखनी है, चलो आज देख लेते हैं उस टाइम पर, फिर मूवी के टाइम पर पढ़ लेंगे। यानी कि you should know कि how to utilise your time if इस, इस तरीके की कंडीशन में आप लोग कहीं फंस जाते हैं। तो इससे क्या रहेगा, आप लोगों के माइंड में ऑलरेडी कुछ ना कुछ ऐसा रहेगा कि अच्छा यार ऐसा कर लेते हैं। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझे लगता है कि आप लोगों को भी इंप्लीमेंट करनी चाहिए, जो नॉर्मली मैं करता हूँ, अपना ऑल्टरनेटिव लेकर चलता हूँ हमेशा, तो आप लोग भी इस तरीके से कर सकते हैं। अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये कि अभी जो बेसिकली बात सामने निकल कर आ रही है वो है आर्टिकल 370 के बारे में। आप लोगों को पता है 5 अगस्त 2019 में हमारी कंट्री में आर्टिकल 370 हटा दिया गया। तो आर्टिकल 370 को जो चेंज किया गया उसके चलते जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बेसिकली आज की डेट में उसको यूनियन टेरिटरी बनाकर रखा हुआ है। तो कई सारी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जो इससे खुश नहीं है। तो अभी यहाँ पर उसी के चलते एक पॉलिटिकल पार्टी जो है उसको बोलते हैं यहाँ पर पीपल्स जो कॉन्फ्रेंस, दूसरे यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो यहाँ पर ये आपस में अभी यहाँ पर इनकी जो एक तरीके से वर्ड ऑफ एक वार ऑफ वर्ड चल गई है, इनके आपस में यहाँ पर बातें कर रहे हैं कि आखिर हम लोग क्यों साइलेंट हैं आर्टिकल 370 हटने के बाद में, क्योंकि आर्टिकल 370 यहाँ की लोकल पार्टी को बहुत ज़्यादा पावर देता था, ठीक है, तो उसके चलते उनको अच्छा लगता था। पर लेकिन जिस तरीके से आर्टिकल 370 हटाया गया वो उससे नाखुश हैं, उसके चलते यहाँ पर ये इनको लग रहा है कि हमारी अस्तित्व ही खत्म हो गया है, तो उसके चलते यहाँ पर ये चिंता है, चिंता है इनको, तो उसके चलते बात की जा रही है। वो तो कोई नहीं पूछेगा आप लोगों से, पर लेकिन गुपकर डिक्लेरेशन या फिर गुपकर अलायंस के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है। पहला जो बनाया गया था ये बनाया गया था 4 अगस्त 2019 में गुपकर डिक्लेरेशन जो है यहाँ पर ये उस टाइम पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में काफी लार्ज स्केल पर जो सिक्योरिटी फोर्स है उनको यहाँ पर डिप्लॉय किया गया था। तो उनको रिमूव करने के लिए टूरिस्ट को वहाँ मतलब इसलिए वहाँ टूरिस्ट को भी हटाया गया था, बहुत सारे जो टूरिस्ट थे वहाँ पर, तो काफ़ी कुछ वहाँ पर चेंज किए गए थे एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर। तो उस टाइम पर यहाँ पर गुपकर डिक्लेरेशन आया कि आखिर ऐसा क्यों चल रहा है, क्या करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि अंदाजा तो सबको लग ही गया था कि क्या होने वाला है। अगस्त 2020 2020 में फिर यहाँ पर छह पॉलिटिकल पार्टी साथ में आई और गुपकर डिक्लेरेशन सेकंड सामने निकल कर आया कि आर्टिकल 370 को फिर से उसी पोजीशन पर लेकर आना है। तो इनकी तीन मांगे थी जिनके ऊपर इनके द्वारा बात की गई। आर्टिकल 370 वो ऐसा कैसे ही होना चाहिए, आर्टिकल 35 भी ऐसा कैसे ही होना चाहिए, जम्मू एंड कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशन अलग था वो अलग ही होना चाहिए, और फिर से रीस्टोर करो स्टेटस जो कि स्टेट का था जम्मू एंड कश्मीर का, यूनियन टेरिटरी से हटा देना है। तो इनके द्वारा जो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी उनके द्वारा बोला गया कि हम गांधी जी का पैटर्न फॉलो करेंगे, नॉन वायलेंस प्रोटेस्ट हम लोग करेंगे, कोई बंदूक कोई यहाँ पर ऐसा नहीं रहेगा, कोई हथियार लेकर आएगा। तो उस तरीके की बातें यहाँ पर की गई है। तो अच्छी अच्छी बातें की गई। हालांकि पर लेकिन देखो यार जो चीज़ें सही हैं वो सही है, अभी हमारी कंट्री का पार्ट बन चुका है, पहले भी हालांकि पार्ट था पर लेकिन अभी प्रॉपर वे में हम लोग चीज़ों को देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से कोई भी ऐसी चीज़ें हो तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। तो बाकी सब चीज़ें बाद में, पहले देश की यूनिटी है, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है ओनम के बारे में। ओनम के सेलिब्रेशन को थोड़ा सा स्केल डाउन किया गया है कोविड नाइन्टीन के चलते, क्योंकि केरला के अंदर आप लोगों को पता है काफ़ी सारे केस बढ़ते हुए आज के डेट में देखने को मिल रहे हैं काफ़ी ह्यूज मात्रा में। तो ये तो आप लोगों से क्वेश्चन बनी जाता है कि कौन कौन से फेस्टिवल नॉर्मली कहाँ सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो ओनम एक काफ़ी मेजर फेस्टिवल है यहाँ पर, कहाँ पर, केरला के अंदर में, और ये हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है, यानी कि जब फसल कटाई होती है उसके बाद में ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। तो यहाँ पर बेसिकली जो एक महाबली, एक तरीके से जो असुरा किंग महाबली हैं, उनके द्वारा एक पीस और प्रॉस्पेरिटी के लिए केरला के अंदर जो भी एक माहौल बनाया गया, काम किया गया, उसके चलते उनको रिकग्नाइज करने के लिए ये जो फेस्टिवल है वन, ये one of the three major festival है केरला के अंदर, उनमें से आप लोग को एक देखने को मिलेगा। विशु बोलते हैं, इसी के साथ में यहाँ पर थ्रू वथारे है, और यहाँ पर ये आप लोग को देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर बेसिकली ओनम, ठीक है। तो ओनम फेस्टिवल ये है जो बेसिकली दस दिन तक यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है, सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो ओनम फेस्टिवल काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग याद रखिएगा, और एक ग्रांड सेलिब्रेशन केरला के अंदर इस फेस्टिवल का देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये अभी उसी के बारे में कुछ बातें की जा रही है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, अगर क्वेश्चन बने तो आप लोगों को क्लैरिटी होनी चाहिए। आगे एक छोटी सी ये न्यूज़ है, देखिए बेसिकली कई बार कई सारी पर्सनैलिटी जिनकी डेथ होती है तो क्वेश्चन बन जाते हैं। तो यहाँ पर चित्रा, चित्रा है यहाँ पर जो एक, जो बेसिकली एक एक्ट्रेस थी, उनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है। तो ये किस सिनेमा से निकल कर आती है, तो मलयालम सिनेमा से निकल कर आती है, ठीक है। तो ये आप लोग छोटी सी इन्फॉर्मेशन याद रखिएगा। बाकी ये एक प्यारी न्यूज़ लगी मुझे पर्सनली, नवीन पटनायक जो कि गोवा, गोवा बोल रहा हूँ, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं, तो उनके द्वारा कई सारे अच्छे स्टेप उठाए गए हैं एजुकेशन के लिए। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जो बच्चों के लिए एजुकेशन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस फिलहाल आ गया है, जब से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हमारे देश में लाई गई है। तो उसी में यहाँ पर जो प्राइवेट स्कूल के जैसे ही जो फैसिलिटी होती है वो गवर्नमेंट स्कूल में प्रोवाइड कराने की बात की जा रही है, जैसे कि ई लाइब्रेरी हो गया, एडवांस साइंस की लाइब्रेरी हो गया, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी हो गया, टॉयलेट हो गया, ये स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स हो गया। तो ये सारे काम ये करने वाले हैं बेसिकली पांच टी के थ्रू। तो पांच टी क्या रहेगा यहाँ पर जिसमें ये काम करेंगे, ये काम करेंगे। पहला टी है टीम वर्क, यानी कि मिलकर काम किया जाएगा, ठीक है। दूसरा जो टी है यहाँ पर इसको बोलते हैं बेसिकली टेक्नोलॉजी ट्रांसपेरेंसी, फिर है ट्रांसफॉर्मेशन और टाइम लिमिट। देखिए जब तक आप लोग गोल सेट करते हैं ना, वो समझ में आता है आप लोगों ने गोल सेट कर लिया, पर लेकिन अगर वो गोल है आप लोगों ने बेसिकली टाइम डिफाइन लिमिट में सेट नहीं किया तो फिर उसका कोई मतलब नहीं रहता है कि हाँ इस टाइम पर ये चीजें होनी चाहिए। तो टाइम लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है यहाँ पर अगर कोई गोल आप लोग सेट करते हैं। तो इसी के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर आज की डेट में आप लोग देखते हैं कि मैक्सिमम लोग अपने बच्चों को चाहते हैं प्राइवेट स्कूल में पढ़ें, गवर्नमेंट स्कूल में उनको लगता है इतनी फैसिलिटी नहीं है। तो इसलिए अगर गवर्नमेंट स्कूल में ही प्राइवेट स्कूल जैसी फैसिलिटी हो जाए तो जो कमर्शियलाइजेशन किया जा रहा है एजुकेशन का, इतना ह्यूज फीस ली जाती है आज के डेट में, छोटे छोटे बच्चों की फीस लाखों में चली जाती है। अगर कोई एक तरीके से अच्छा खासा स्कूल बनाए तो बिल्डिंग की फीस ले रहे हैं, कहीं पता नहीं मतलब कैसी कैसी फीस नहीं लेते हैं, वो समझ में नहीं आता है। और गवर्नमेंट स्कूल में मुझे अब भी याद है कि लगभग मुझे लगा सर तीस चालीस रुपये पर मंथ फीस हुआ करती थी जब पढ़ा करता था मैंने टेंथ, जब अपने टेंथ ट्वेल्थ तक मैंने अपनी गवर्नमेंट स्कूल से की, तो उस टाइम की मैं आप लोगों को बात बता रहा हूँ। तो आज की डेट में आप लोग देख लीजिए तीस चालीस रुपये में क्या होता है, ठीक है। आज की डेट में आप लोग देखिए क्या कंडीशन है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, मतलब एक तरीके से आप लोग ये बोल सकते हैं कि आज की डेट में वो चीज़ें नहीं हो पाएंगी। मतलब ऐसा दो सौ तीस के करीब छः महीने की कुछ ऐसी फीस जाया करती है जो मुझे याद आ रही है, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं। तो आज की डेट में देखिए क्या कंडीशन है। चलिए जो भी है, पर हाँ एजुकेशन अच्छी मिलनी चाहिए, तो ढांचा तो एक बार को बना रहता है, एक तरीके से एजुकेशन अच्छी मिल जाए वो सबसे बड़ी बात होती है, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर निकल कर आ रही है, ये है बेसिकली देखिए जब भी, भी कोई अगर डेवलपमेंट किया जाता है तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए आप लोगों ने क्या किया, कोई हाईवे बना दिया, तो जब भी आप लोग कोई हाईवे बनाएंगे तो पेड़ वगैरह काटने पड़ेंगे आप लोगों को। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि इतने सारे पेड़ काटेंगे, अगर उनको हम लोग ट्रांसलोकेट कर सकें, क्योंकि पेड़ यार देखो बड़ा होने में टाइम लगता है, ठीक है, उसको बहुत सारा पानी दिया जाता है, बहुत सारा उसका ध्यान रखा जाता है स्टार्टिंग में, तब जाकर पनपना स्टार्ट होता है पेड़। तो अगर वहां से निकाल कर उसको कहीं और ले जाकर रख देते हम लोग कैसा रहेगा। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी के पास में गया उड़ीसा कि यहाँ पर 18.5 मिलियन के करीब जो ट्री हैं वो यहाँ पर कुछ काटे जा रहे हैं और आगे भी काटे जाने हैं, तो क्यों ना हम लोग इनको ट्रांसलोकेट कर सकें, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पर पेड़ों को लगाया जा सके, ठीक है। तो काम कौन करेगा, National Highway Authority of India के साथ में मिलकर काम किया जाएगा। तो ये क्या है, National Highway Authority of India हमारी कंट्री में 1988 में सेटअप की गई थी, जो कि हाईवे का जो नेटवर्क है देश में उसको मैनेज करती है। ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है क्वेश्चन पूछे तो यहाँ पर Ministry of Road Transport and Highway के अंडर में आते हैं। अगर बात करें पहले इसके चेयरमैन जो थे ये थे योगेंद्र नारायण, ठीक है। तो ये फर्स्ट चेयरमैन थे 1988 में जब बनाया गया, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर इनका मोटो देखो कितने शानदार है। मोटो में क्या बोला गया, मोटो में ये बोला गया कि not just roads building a nation, यानी कि हम लोग बस रोड नहीं बना रहे, सड़कें नहीं बना रहे, हम यार देश को बना रहे हैं। तो वास्तव में एक मोटिवेशनल आप लोग यहाँ पर ये स्टेटमेंट बोल सकते हो। इसी के साथ में अब यहाँ पर जैसे आप लोग कहीं पर भी सड़क पे जा रहे हो तो आप लोगों को लगता है यार पता होना चाहिए कहाँ पर क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, तो ये यहाँ पर अभी क्या कर रहे हैं, इसरो के साथ में मिलकर रोड मैपिंग कर रहे हैं। ये बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोग बोल सकते हैं, यानी कि Indian Space Research Organisation ISRO के साथ में मिलकर ये रोड मैपिंग इनकी की जा रही है, जिसके चलते जो सेटेलाइट मैपिंग की जा रही है, यानी कि एक तरीके से हम लोग अपनी हाईवे जो है उनको और अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ बेसिक बातें हो गई। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये एक दुखद घटना बोल सकते हैं, खासकर जो अभी रिसेंटली एक पॉलिटिशियन थे, ये यहाँ पर इनकी डेथ हो गई, जो यूपी से आते थे, बेसिकली यूपी के फॉर्मर सीएम भी रह चुके हैं। तो 89 की एज में नाम है इनका कल्याण सिंह। तो कल्याण सिंह अब हमारे बीच में नहीं रहे, दो बार यूपी के चीफ मिनिस्टर रहे यहाँ पर। कल्याण सिंह के टाइम पर जो यूपी के अंदर बेसिकली आप लोगों को पता होगा, पढ़ा भी होगा आप लोगों ने, बाबरी डिमोल्यूशन जो हुआ था, ठीक है, तो उसी टाइम पर यहाँ पर ये स्टेट के चीफ मिनिस्टर थे जो बाबरी मस्जिद को जो डिमोल्यूशन किया गया था। तो उस केस में यहाँ पर इनको भी छोड़ा भी गया, यहाँ पर एक तरीके से लैक ऑफ एविडेंस के चलते यहाँ पर इनकी बेसिकली छूट भी गए थे। तो कई सारे लोगों को उस टाइम पर छोड़ा गया था। तो इसके चलते यहाँ पर ये कई बार एक तरीके से न्यूज़ में भी रहे, ठीक है। तो इसी के साथ में यहाँ पर ये राजस्थान के गवर्नर भी रहे आगे चलकर। तो एक पॉलिटिशियन थे, तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं कि किस फील्ड से निकल कर आते हैं। तो कई बार छोटी बहुत ही चीज़ें ऐसी पूछ ली जाती हैं, ठीक है। बाकी ये बताना है कि ये बताइए कि आज के में शिमला में कौन कौन है, ठीक है। बताइए शिमला का माहौल कैसा है। तो आप लोग देखते हैं ऐसा लग रहा है कहीं जैसे मूवी में दिखाते हैं कहीं पर इस तरीके से। तो ये प्रेजेंट टाइम पर जो फोग है वो कवर कर चुकी है पूरी सिटी को, शिमला को, इस तरीका, क्योंकि बारिश काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो कुछ ऐसी कंडीशन है यहाँ पर ये, ठीक है। देखिए जैसे हम जैसे लोग हैं दूर बैठे रहते हैं तो उनको ये लगता है कि बड़ा अच्छा माहौल होगा यार, कितना शानदार लगता होगा। जहाँ पर बर्फ़ पड़ती है हम लोग देखकर खुश हो जाते हैं, वाह यार बर्फ़ देखने जा रहे हैं, कि हम लोग खुश होते हैं बर्फ़ देखने जा रहे हैं। सोचो एक मिनट के लिए आप लोग उस एरिया में रहते हैं जहाँ बर्फ़ पड़ती है, ठीक है। आप लोग घर से निकलते हैं तो दुनिया भर की बर्फ़ पड़ी हुई है, गाड़ी पर बाइक पर बर्फ़ जमी हुई है, पानी पीने के लायक नहीं है वहाँ पर बर्फ़ जमी हुई है। एक मिनट, ये चीज़ें ना टेम्प्रेरी टाइम के लिए हम लोग खुशी दे देती हैं, हम घूमने जा रहे हैं। अगर आप लोगों को लगेगा ना कि हाँ हम लोग ऐसी एरिया में रहें, तब आप लोगों को समझ आएगा दिक्कतें कितनी झेलनी पड़ती हैं उन लोगों को। ये अभी मतलब एक <laughs> जब मैंने पहली बार पढ़ाया, मैंने कहा कितना सुंदर माहौल है यहाँ पर देखिए। तो एक बच्चे के द्वारा मेल लिखा गया मुझे काफ़ी लंबा, कह रहा है सर आप लोगों को अच्छा लगता है, हाँ आप लोग यहाँ पर एज ए टूरिस्ट आते हैं, पर लेकिन हम लोगों को कितनी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। कई बार तो कई कई दिनों तक यहाँ पर दूध भी आना बंद हो जाता है, सब्जियाँ नहीं आ पाती हैं जब रास्ते बंद हो जाते हैं बर्फ़ पड़ने की वजह से, बहुत सारी दिक्कत देखने को मिलने लगती है। और आप लोगों को याद होगा मैंने एक आर्टिकल डिस्कस किया था कि बहुत लार्ज स्केल पर जो महिलाएं हैं एनीमिक पाई गई हैं, उनके अंदर खून की कमी पाई गई है, न्यूट्रिशन की कमी पाई गई है, क्योंकि वहाँ पर जो फ्रेश वेजिटेबल है वो टाइम पर नहीं पहुँच पाती है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है हमारी डाइट का। तो ऐसी भी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो दूर की चीज़ें जो हम लोग को अच्छी लगती हैं, हम लोग को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि वहाँ पर लोग जो है उसको कैसे फेस करें, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे लेक्चर आप लोग के सामने आता है ओनली, आप लोगों को लगता है कि यार एक चालीस मिनट का लेक्चर है, आधे घंटे का लेक्चर है, पर लेकिन उसको बनाने के लिए अगर कोई पीपीटी बनाकर आप लोगों को प्रॉपर पढ़ा रहा है ना, तो उसको देखिएगा। एक तो होता है कि एक तरीके से ना एक कि हाँ चलो एक कि कुछ नहीं बस बोर्ड पर खड़े हुए उसको पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, उसमें क्या रहता है कि हाँ इंसान को जो पता है वो उसको पढ़ाना है, ठीक है। एक तरीके टॉपिक के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है उसमें काफ़ी सारी आसानी रह जाती है, पर लेकिन पीपीटी बनाने में काफ़ी ज़्यादा टफ काम लग जाता है, पीपीटी में टाइम बहुत लग जाता है बनाने में, ठीक है। एक नॉर्मली बोर्ड पे पढ़ाना आसान रहता है, क्योंकि बोर्ड पे पढ़ाने में क्या रहता है आराम से कि वहाँ पर उसमें आसानी ये रह जाती है कि आराम से जो इंसान को पता, मान लीजिए मुझे कोई कॉन्सेप्ट पता है तो कॉन्सेप्ट मैं एक्सप्लेन कर दूंगा आराम से, पर बैकग्राउंड में जो काम करना पड़ता है कि यहाँ पीपीटी बनाना, लाइन लगाना, पिक्चर लगाना, वो सारी चीज़ें, तो ये सबसे ज़्यादा टाइम ये कंज्यूम करता है, जो कि आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने कहा कि एक तरीके पीछे जो काम चलता है उसमें काफ़ी बड़ा टाइम लग जाता है। पिक्चर जो बनती है कई कई साल लग जाती है। बाहुबली देखी होगी आप लोगों ने, कितनी साल बाद पता चला कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ठीक है, उससे पहले तो नहीं पता था ना, पर लेकिन उसके पीछे कितनी मेहनत की गई है उसमें ये मानता है कि प्रभास के द्वारा उस टाइम पर कोई भी एडवर्टीजमेंट नहीं लिया गया, पूरा फोकस उसी मूवी पर रहा। तो यार जहाँ टाइम लगता है और पैसा लगता है वहाँ पर रिजल्ट तो आता ही है निकल के, तो ह्यूज एक सक्सेस आप लोगों को देखने को मिली वो, ठीक है।
आगे चलते हैं। चलिए अभी यहाँ पर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इनोवेशन बोल सकते हैं। देख कई सारे लोग ये बोलते हैं कि आगे आने वाली दुनिया कैसी होगी, तो अगर आप लोग एक संभावना रखने वाले इंसान हैं तो अच्छी ही नजर आएगी आप लोगों को, क्योंकि जब जब लाइफ में कोई दिक्कत आई है तो हम लोगों ने उनका सोल्यूशन खोज लिया है, ठीक है। जैसे आप लोगों को पता है कि कोयला ये सब चीज़ें कम कम हो रही है, क्रूड ऑयल कम हो रहा है, तो हम लोगों ने ऑल्टरनेटिव रिन्यूएबल एनर्जी आज के डेट में खोज ली है। आप लोगों को पता है कि आज के डेट में जैसे सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, कितने लार्ज स्केल पर काम चल रहा है, इससे दूसरी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंसी भी कम हो जा रही है। तो अभी यहाँ पर बैटरी बनाई जा रही है जो कि ह्यूमन स्वेट यानी कि इंसान के पसीने से चलेगी। और इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है इसके अंदर, अगर आप लोग यहाँ पर इसके अंदर 20 ml जो स्वेट अगर इसके अंदर डालेंगे तो 20 घंटे तक ये बैटरी चल जाएगी। तो मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यार मुझे बहुत पसीना आता है। <laughs> तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, यानी कि मुझे ना मतलब कुछ ज़्यादा ही गर्मी लगती है। तो यहाँ पर टॉक्सिक जो केमिकल इसके अंदर बैटरी के अंदर आप लोगों को नहीं देखने को मिलेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर, एक तरीके से ये यहाँ पर ननियांग जो बेसिकली टेक्निकल जो टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी है सिंगापुर के अंदर, उनके द्वारा यहाँ पर ये बनाई गई है। और हमारी कंट्री के यहाँ पर एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी है, ठीक है, इनका जिनका नाम है गुरुनाथ। तो गुरुनाथ जो है वो तमिलनाडु के हैं, वो यहाँ पर ये 3 मेंबर की टीम का पार्ट है जिनके द्वारा ये बैटरी बनाई गई है। तो हमारी कंट्री के लिए भी सेलिब्रेशन बनता है। और अप्रिशिएट करने वाली बात यहाँ पर यह है जो पर्सनली जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी वो ये है कि इसके अंदर कोई भी टॉक्सिक एलिमेंट आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा, टॉक्सिक केमिकल नहीं देखने को मिलेगा, यानी कि इन्वायरमेंट को ये नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो ये पर्सनली एक अच्छी चीज़ आप लोग बोल सकते हैं। अगर कोई ऐसी चीज़ बनाए ना कि जो नुकसान ना पहुंचाए तो ये अच्छी बात है। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर बात की जा रही है जाइडस कैडिलिया के बारे में। तो ये पर्टिकुलर एक जो कंपनी है ये ड्रग बनाती है खासकर कोविड नाइन्टीन के लिए। तो इसके द्वारा जाइकोव डी ये एक वैक्सीन बनाई गई है, ये जो कि सितंबर के महीने में देश के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है इस पर्टिकुलर दवाई को लेकर तो ये जो दवाई है ये 12 से लेकर 18 साल के जो बेसिकली एडल्ट हैं देश के अंदर में उनको दी जाएगी, ठीक है। तो यानी कि अब तक का आप लोगों ने देखा 18 से लेकर 45 तक के लोगों को दवाई दी जा रही है, 45 से ऊपर वालों को दवाई दी गई, अब उसके बीच वालों के लिए दवाई लाई जा रही है। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है तो वो थोड़ा सा आप लोग देखते हैं, एक बच्चे के द्वारा बोला भी गया था इसके बारे में कि सर ये क्या बात है, पहले बोले तो सबको 2 डोज लेना है, अब एक ऐसी भी दवाई आ रही है मार्केट में जो एक डोज लेकर ही काम चल जाएगी। तो अब इस तरीके जो बच्चे हैं वो और ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होंगे, क्यों? क्योंकि ये दवाई ऐसी है इसमें इंजेक्शन नहीं लगाना पड़ेगा। <laughs> पहले वाली जो दवाई थी उनमें इंजेक्शन लगते थे, अब ये बिना इंजेक्शन वाली दवाई आप लोगों के सामने आ रही है यहाँ पर निकल कर, ठीक है। तो इस तरीके से बोल सकते हैं कि जल्दी यहाँ पर ऐसे ऐसी कई सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये निडल फ्री, ये 3 डोज इसमें आप लोगों को लेने पड़ेंगे बेसिकली, जो एक तरीके से 12 से लेकर 18 साल के बच्चे हैं। तो ये एक तरीके से अच्छा तरीका है, इनोवेशन जितने ज़्यादा रहेंगे। प्राइस अभी इनके द्वारा अनाउंस नहीं किया गया, तो प्राइस देखते हैं जब अनाउंस करेंगे तो क्या रहेगा। अभी प्राइस इनके द्वारा कुछ नहीं बताया गया है, ठीक है।
तो वो आगे पता चलेगा। तो जो भी होगा जुड़े रहिए, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता ही दूंगा जो भी चीज़ें होंगी, ठीक है। ये न्यूज़ यार मुझे काफ़ी प्यारी लगी पर्सनली, अगर इसके बारे में बात करें। अभी है क्या, इसको थोड़ा समझ लेते हैं इस न्यूज़ के अंदर। ये जो बेसिकली न्यूज़ है, अभी यहाँ पर जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है एक पर्टिकुलर एरिया के बारे में वेस्ट बंगाल में। दो पर्टिकुलर जो महिला है, एक का नाम है यहाँ पर गोरी रानी, दूसरे का नाम है गोरी बाला, ठीक है, दोनों बहन लग रही है सर। तो गोरी रानी गोरी बाला जो है यहाँ पर, ये इनके द्वारा यहाँ पर बेसिकली कुछ जैसे कि चटाई टाइप में नहीं, कारपेट टाइप में वो बनाया जाता है और वो बिल्कुल नेचुरल फाइबर से बनाया जाता है, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर अभी नेशनल हैंडीक्राफ्ट्स अवार्ड के लिए भी इनको रिकॉग्नाइज किया गया था एक तरीके से जो इंडिपेंडेंस डे पे। तो यहाँ पर अभी बात की जा रही है बेसिकली जो नेचुरल फाइबर में अगर कोई चीज़ बनती है तो उससे फायदा क्या रहता है कि इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। और इसी के साथ में यहाँ पर इसी के साथ में यहाँ पर मधुर कथई को अवार्ड किया गया था जियोग्राफिकल इंडिकेशन भी यहाँ पर, ठीक है, टैग किया गया था जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो यहाँ पर हमारी कंट्री में अप्रैल 2018 में। तो जो जीआई टैग दिया जाता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन आप लोग बोलते हैं, तो ये इस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं जीएस पेपर थ्री के अंदर। नॉर्मली आप लोगों से इसके बारे में चीज़ें पूछ ली जाती हैं अगर UPSC की आप लोग तैयारी कर रहे हैं। जियोग्राफिकल जो इंडिकेशन है यहाँ पर, ये जो जीआई टैग दिया जाता है हमारी कंट्री में, याद रखिएगा ये इसके लिए ऑफिस है चेन्नई के अंदर में, ये चेन्नई के अंदर ऑफिस है जिसको बोलते हैं यहाँ पर geographical indication of goods registration and protection act 1999। तो यहाँ पर जो ये एक्ट है इसके हिसाब से ये इशू किया जाता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। तो चेन्नई के अंदर यहाँ पर ये रजिस्ट्री है जो कि यहाँ पर ये काम करती है। देखिए नॉर्मली अगर कोई आप लोग जीआई टैग लेते हैं तो उसकी जो टाइम ड्यूरेशन माना जाता है वो लगभग 10 साल का होता है, पर लेकिन जैसे कि अगर आप लोग कोई पेटेंट वगैरह लेते हैं उसका लगभग जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो 20 साल माना जाता है, ठीक है। तो ये इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है टाइम ड्यूरेशन के बारे में, अगर कोई आप लोगों से कुछ इसके बारे में पूछे, ठीक है, तो पता होना चाहिए कि हाँ क्या क्या चीज़ें किस तरीके से दिया जाता है। आप लोगों के राज्य के अंदर, आप लोगों की सिटी के, आप लोग के जहाँ सिटी रहते हैं उसके अंदर भी क्या किसी को आप लोगों का जीआई टैग मिला हुआ है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से बन सकते हैं इस तरीके के, तो आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर निकल कर आ रही है ये समझ लेते हैं। बात की जा रही है तालिबान का जो को फाउंडर है, नाम याद रखना मुल्ला मुल्ला अब्दुल गनी। तो मुल्ला अब्दुल गनी जो है वो अभी फिलहाल कंधार के अंदर आ गए हैं। तो अभी तालिबान जो है पूरा मोड में आ चुका है कि शानदार तरीके से गवर्नमेंट बनाकर गवर्नमेंट चलाने वाला है। अब कितने अच्छे से चलेगी देखिए वो तो टाइम बताएगा, पर हाँ इन्होंने पूरा अपना माहौल बना लिया है देश के अंदर में, सारी चीज़ें कंट्रोल कर चुके हैं। अब यहाँ पर अपने हिसाब से काम करेंगे। तो ये कई सारी चीज़ें हैं। अभी देखिए कंडीशन अब ये समझ में नहीं आ रही है कि किस तरीके का माहौल यहाँ पर बनने वाला है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कई सारी कंट्री तो रिकॉग्नाइज नहीं कर रही है इनको। अब पैसा कहाँ से मिलेगा इनको, वो भी काफ़ी बड़ा बात है यहाँ पर निकल कर आ रही है कि इनको पैसा कहाँ से मिलने वाला है, किस तरीके से अपना काम चलाएंगे, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। जैसे मैंने आप लोगों को आप लोगों को याद है मैंने आप लोगों को एक पर्टिकुलर पॉइंट के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, किस किस को याद होगा शायद, कि इनको पैसा कहाँ से मिलने वाला है। अगर कल को चलकर ये अपना काम चलाएंगे तो ये पैसा कहाँ से लेकर आएंगे, किस किस को याद है? मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया था। किस किस को याद है गोल्डन क्रिसेंट के बारे में बताया था कि गोल्डन क्रिसेंट में कौन कौन आता है, इसमें ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान आते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसकी पिक्चर मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, आप लोग देख लेना। इसी के साथ में गोल्डन ट्रायंगल के बारे में बताया था जिसमें बर्मा, थाईलैंड, लाओस और वियतनाम आते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो यहाँ से ये माना जाता है कि यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर जो नहीं, जो नशीली दवाइयाँ होती हैं एक तरीके से उनका व्यापार किया जाता है। तो आने वाले टाइम में काफ़ी लार्ज स्केल पर यही बेचते हुए यहाँ से पैसा कमाते हुए नजर आएंगे, अगर किसी कंट्री ने इनके साथ में व्यापार नहीं किया और चीज़ें आगे नहीं बढ़ पाई तो। ऐसी सिचुएशन आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो देखते हैं कब तक चीज़ें जो है वो नॉर्मल हो पाती हैं, बाकी तो अभी चली रही हैं चीज़ें। एंटी तालिबान फोर्स भी यहाँ पर स्टार्ट हो गई है, तीन डिस्ट्रिक्ट उनके द्वारा कैप्चर कर ले गए हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ये देखने को मिलेगा पंजशीर जो वैली है वहाँ पर, तो आप लोगों से कोई पूछ लें यहाँ पर कि पंजशीर वैली कहाँ पर है, तो ये आप लोग बोलेगा अफगानिस्तान के अंदर में। तो देखिए कई सारे लोग ना चीज़ों से खुश नहीं रहते हैं जो चल रहा है देश के अंदर, तो इसके चलते हालांकि देखिए तालिबान के सामने टिक तो पाएंगे नहीं, गवर्नमेंट ही नहीं टिक पाई, तो इस तरीके की फोर्स क्या टिक पाएगी। पर हाँ ये है कि तालिबान जो है वो एक एक तरीके से नहीं, एक जो सिविल वॉर वाली कंडीशन जैसी में फंस जाएगा अगर कल को सारे लोग जो हैं वो सड़क पर आगे उतरे, किस किस को मारेंगे और क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेगी, तो वो वाली चीज़ें हो सकती हैं। आगे चलते हैं। अभी यहाँ पर ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ लगी मुझे श्रीलंका के अंदर, जैसे आप लोगों के पास में आपको लोगों का आधार आईडी है ना, श्रीलंका के अंदर यहाँ पर बायोमेट्रिक आईडी कार्ड बनाने की बात की जा रही है जो हाथी वगैरह है उनके लिए। तो ये इनको बोला गया कि डेली बात भी इनको मिलना चाहिए। तो एनिमल प्रोटेक्शन लॉ के थ्रू यहाँ पर ये काम किया जा रहा है कि इनको भी एक तरीके से हक है इनकी ज़िंदगी को अच्छे से जीने का। तो ये कुछ बातें हैं श्रीलंका के बारे में। तो आप लोग बताइए, अगर आप लोगों को बोला जाए कि एक पर्टिकुलर जानवर को आप लोग को आईडी देनी है अपने देश के अंदर में, तो आप लोग के हिसाब से वो जानवर क्या होगा जिसको आप लोग आईडी कार्ड देना चाहेंगे? <laughs> इंटरेस्टिंग। आगे चलते हैं, ये एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। हालांकि अगर इसके बारे में बात करें हम लोग, अभी हुआ क्या है यहाँ पर ग्रीनलैंड के अंदर, जो कि आप लोग को देखने को मिलेगा अपनी कंट्री कंपेयर में, यहाँ पर देखते हैं तो ग्रीनलैंड एक ऐसा एरिया है जहां पर बर्फ ही बर्फ रहती है। पहली बार वहां पर बर्फ की जगह बारिश हुई है, पानी की बूंदें बरसी हैं वहां पर, ठीक है। तो ग्रीनलैंड आइस समिट पर फर्स्ट टाइम आप लोगों को यहाँ पर ये कंडीशन देखने को मिलेगी। तो आप लोग बोलेंगे वाह यार मजा आ गया, मजा नहीं आ गया। ये कंडीशन ये है कि जो अभी क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके चलते ये बुरा माहौल अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। जहां पानी होना चाहिए था वहां पर वहां पर पानी नहीं है, जहां बर्फ होना चाहिए था वहां पर पानी है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं कि टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ये सारे माहौल आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। तो कंडीशन काफी ज्यादा खराब है, आने वाले टाइम में देखते हैं सोल्यूशन क्या निकल के आता है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह कि ऑयल के जो प्राइस बढ़ रहे हैं अभी यहाँ पर हमारी कंट्री में, जो प्रेजेंट टाइम पर एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन है यहाँ पर, उनके द्वारा यहाँ पर निर्मला सीतारमन जी के द्वारा बोला गया कि अभी रिसेंटली जो ऑयल बॉन्ड है हमारे देश के अंदर जो इशू किए गए थे कांग्रेस के टाइम पर, उसकी वजह से काफी ज्यादा नुकसान झेलना पड़ रहा है। तो उसी के बारे में इनके द्वारा बात की गई थी। तो उसी के चलते कई सारी बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी ऑयल बॉन्ड के बारे में कि हाँ ऑयल बॉन्ड क्या है। तो ऑयल बॉन्ड एक तरीका, बॉन्ड जो ना एक तरीका तरीका होता है मार्केट से पैसा उठाने का। जैसे मान लीजिए आपको लोगों को पैसे की जरूरत है, ठीक है, तो आप लोग क्या जाएंगे किसी को बोलेंगे कि यार मुझे पैसा दे दो, वो कहेगा कि कुछ प्रूफ तो दो कि तुम आप लोग पैसा लेकर जा रहे हो, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर एक तरीके से कुछ ना कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं। बॉन्ड उसको दे दिया कि ठीक है ये बॉन्ड है कि ये दिखा के तुम अपना पैसा ले लेना आकर, ठीक है। तो बॉन्ड एक तरीके से मार्केट से पैसा उठाने का तरीका होता है, पर लेकिन कब होता है जब आमदनी अठन्नी और खर्च रुपया हो, यानी कि जब कमाना तो आप लोगों का हो बेसिकली अठन्नी और खर्च एक रुपया कर रहे हैं। जैसे घर से आगे आप लोगों के पास में पैसे बीस हजार रुपये, आप लोगों ने क्या किया उसमें से आप लोगों ने पच्चीस हजार रुपये उड़ा दिए, पच्चीस हजार उसमें से कैसे उड़ गए, यानी कि पांच हजार बाहर से भी उठा लिया आप लोगों ने, तो वो आप लोग डेफिसिट में पहुंच गए, ठीक है। तो इस तरीके से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो ऑयल के प्राइस अभी बढ़ रहे हैं, जैसे बेस प्राइस है फोर्टी सेवन दो में। अभी बेस प्राइस है 41, यानी कि बेस प्राइस अभी घट गया इकतालीस है, पर लेकिन ऑयल के प्राइस उस टाइम पर 71 थे और अभी कितने, अभी हैं 101। कल ही जब मैंने पेट्रोल डलाया तो कल जो था यहाँ पर प्राइस बेसिकली निन्यानवे था, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर 100 के आर पार यहाँ पर चीज़ें आप लोग को देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर भी आप लोग रहते हैं अलग अलग एरिया में अलग अलग तरीके से, क्योंकि यहाँ पर बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पर एक तरीके से 23 के करीब अपना टैक्स ले रही है और यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो 32 के करीब ले रही है परसेंट। तो इससे प्राइस आप लोगों को घटते बढ़ते हुए ये नजर आते हैं अलग अलग एरिया में। एक खुशखबरी यहाँ पर निकल कर आ रही है आप लोगों के लिए, वो है यहाँ पर रेस के साइड से। तो अमित जो है उनके द्वारा, अमित जो खत्री हैं इनके द्वारा, अमित खत्री के द्वारा इंडिया का फर्स्ट एवर वॉक यानी कि चलने वाला जो तरीका होता है उसमें वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर इनके द्वारा यहाँ पर सिल्वर मेडल जीता गया, ठीक है। तो ये काफ़ी एक हिस्टोरिक विन आप लोग बोल सकते हैं हमारे देश के लिए, जो कि ये जो अभी यहाँ पर ये चल रही है नैरोबी केन्या के अंदर यहाँ पर ये अभी चैंपियनशिप चल रही है। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस हमारे देश के यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। बाकी ये क्वेश्चन आप लोगों से मैंने पूछे थे, क्वेश्चन रह गए थे। सैनिक स्कूल जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आता है। गवर्नर जनरल थे यहाँ पर 1881 में, यहाँ पर ये याद रखिएगा रिपन साहब थे यहाँ पर। ओबीसी रिजर्वेशन के बारे में बात करें तो रोहिणी कमीशन के बारे में आप लोग को याद रखना है। आर्टिकल 340 यानी कि 340 के अंदर अपॉइंटमेंट की जाती है पर्टिकुलर इस तरीके से कमीशन की। लॉर्ड मायो जो थे उन्होंने पहला सेंसस कंडक्ट कराया था म्याऊं म्याऊं करके अट्ठारह सौ बहत्तर में, ठीक है। मैंने बोलता ना कि इस तरीके से याद रख लीजिए, बस आप लोगों को एग्जाम में चीज़ें याद होनी चाहिए। तो ये सारी बातें हम लोगों ने यहाँ पर समझी थी बेसिकली, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। बाकी एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को यहाँ पर देना है। बात की जा रही है यहाँ पर बेसिकली किसके बारे में, ये यहाँ पर 90 ईस्ट रिज, ठीक है। तो 90 ईस्ट रिज जो है यहाँ पर ये एक तरीके से सबमरीन वोल्केनो है, यानी कि डूबा हुआ वोल्केनो है, ज्वालामुखी है, रिज यहाँ पर किस एरिया में है, पैसिफिक में है, अटलांटिक ओशन में है, साउथ चाइना सी में है या फिर इंडियन ओशन में है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को फिर कल की वीडियो के अंदर बताऊंगा। बाकी जो मैंने ऐसे दिया था वो ऐसे जरूर लिखिएगा, कई सारे बच्चे ने काफी अच्छे से अटेम्प्ट किया है, तो इस तरीके से आप लोग उसको जरूर लिखिएगा। तो आज का लेक्चर एक छोटा सा ये नन्ना मुन्ना सा लेक्चर है, आई होप कि आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। PDF यार आप लोग जाकर डाउनलोड कर लिया कीजिए टेलीग्राम से, और बाकी लेक्चर पसंद नहीं आया तो तुरंत डिसलाइक का बटन दबाइएगा, और पसंद आया तो लाइक का बटन आप लोग दबा सकते हैं। इससे एक फीडबैक मिल जाता है मुझे कि लेक्चर कैसा लग रहा है। एक सेकंड लगेगी बस आप लोगों को ये काम करने में। बाकी इसी के साथ में 10 में से कितना मार्क्स आप लोग देना चाहेंगे इस लेक्चर को भी आप लोग बताइए। अगर बात करूँ तो यहाँ पर देखिए फेस्टिवल होता है, शानदार तरीके से सेलिब्रेट करना है, अच्छे से एंजॉय करना है और अपना ध्यान भी रखना है आप लोगों को, ठीक है। फेस्टिवल में अच्छे से अपना माइंड को रिफ्रेश के लिए करते हैं, पर लेकिन कोशिश कीजिएगा कि पढ़ाई को मत छोड़िएगा, पढ़ाई कंटिन्यू रहनी चाहिए। भले ही एक घंटा पढ़ो, वो भले ही मतलब जितना भी टाइम निकाल सकते हैं निकालो जरूर अपनी पढ़ाई को करने के। एक घंटा तो खैर कम रह जाएगा, अभी एग्जाम पास में बहुत पास में आ गया, तो कम से कम छः घंटे तो मिनिमम हर डे पढ़ाई होनी है, चाहे कितने भी बुरी कंडीशन क्यों ना हो, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी, आई होप कि आप लोगों ने एंजॉय की हैं सारी चीज़ें। तो अपना ध्यान रखिए, नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।